एवरीवन, आज हम लोग नेक्स्ट लेक्चर पे आते हैं। जो पीछे पढ़ रहे थे, आप देखे होंगे यहाँ पे, एक सेकेंड देखे होंगे tips, tips to improve comprehension skill के बारे में, ठीक है। पीछे लेक्चर में, पिछले लेक्चर में देखे होंगे। आज नेक्स्ट लेक्चर आया है आपके पास टेक्निकल राइटिंग के बारे में, है ना। तो चलिए बाबू इसको स्टार्ट करते हैं। I hope आप बेटर समझ पा रहे होंगे, ठीक है। अगर कहीं कोई दिक्कत लगे तो आप हमें बता सकते हैं ताकि उसको हम इम्प्रूव कर सके, ठीक है। आइए टेक्निकल राइटिंग पे बढ़ते हैं। टेक्निकल राइटिंग जो होता है क्या होता है, ठीक है। तो आप जनरल राइटिंग लिखते होंगे। जनरल राइटिंग में क्या होता है, अ, सबसे बड़ी बात है यहाँ पे कि इसमें टेक्निकल राइटिंग में, अ, जैसे ग्राफ्स बनाकर दिखा दिए, चार्ट बनाकर दिखा दिए, ग्राफिक्स का इस्तेमाल कर लिए, फोटोज वगैरह का इस्तेमाल कर लिए, ठीक है। तो वो हुआ आपका टेक्निकल राइटिंग। जो बता रहे थे ना, जो आपका यूजर्स मैनुअल्स होता है जिस पे आपको डिटेल्स लिखे रहते हैं, कोई सामान कोई प्रोडक्ट लेते हैं तो वहाँ पे एक यूजर मैनुअल्स पेपर मिलता है जिसमें सारे कुछ उसके बारे में लिखा रहता है, उससे नुकसान होने वाले चीज़ें, उससे फ़ायदा होने वाले चीज़ें, उसके इंग्रेडिएंट के बारे में, या जो भी कुछ आपके पास एक पेज दिया रहता होगा उस पर लिखा रहता होगा, तो वो टेक्निकल राइटिंग में होता है। उसमें चार्ट भी बनाया रहता है, ग्राफ्स भी बनाया रहता है, मतलब फोटोज वगैरह भी डाले रहते हैं, ठीक है। तो वही आपका टेक्निकल राइटिंग, ठीक है। वो उसी को स्टाइल, मतलब उसका स्टाइललेस चेंज रहता है, अ, अ, इसके एक second compare to general writing से, ठीक है। तो आइए उसी को पढ़ते हैं। यहाँ पे टेक्निकल राइटिंग है क्या। तो technical writing is a type of writing where the author is writing about a particular subject that requires direction, instruction और एक्सप्लेनेशन, ठीक है। वो क्या होते हैं, जो ऑथर्स होते हैं, जो लिखते हैं, उस पर ध्यान रखते हैं टेक, टेक्निकल राइटिंग लिखते टाइम कि उसका डायरेक्शन क्या है, ठीक है। डायरेक्शन के मतलब कि वो और मतलब कि चल पाएगा, लोगों को समझ में आ, आ पाएगा, उस डायरेक्शन में वो बात करते हैं, ठीक है। इंस्ट्रक्शन देते हैं, वो इंस्ट्रक्शन हेल्पफुल हो, ठीक है, आपको समझ में आया, उससे आपको फायदा मिले, ठीक है। This style of writing has a very different purpose and different characteristic than other writing style. दूसरे राइटिंग स्टाइल से यहाँ पे चेंजेज होता है। चेंजेज क्या रहता है, यहाँ पे ग्राफ्स का यूज करते हैं, चार्ट का यूज करते हैं, फोटो का, फोटो वगैरह का यूज कर लिया जाता है, ठीक है, राइटिंग लिखते टाइम। चलिए उसके बाद टेक्निकल डॉक, और उसमें क्या सीरीज में होना चाहिए, एक सीरीज में लिखा रहना चाहिए सारा कुछ, ठीक है, सीक्वेंस में, मतलब सीरीज सीक्वेंस में लिखा रहना चाहिए। तीसरा आते हैं technical document is written keeping focus on the type of audience being targeted. और आपको उस, उस ऑडियंस को टारगेट करना है जिससे उसका रिलेटेबल हो, ठीक है। एक फार्मर को कॉपी किताब के बारे में समझाया जाए, क्या वो समझ पाएंगे? नहीं। आपको ऑडियंस को टारगेट करना होगा कि आपका प्रोडक्ट किस टाइप का है और उसके प्रति जो आप, अ, राइटिंग लिख रहे हैं वो उसके ऑडियंस के अकॉर्डिंग ही लिखना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि कहीं पे तीर कहीं पे निशाना, ठीक है, वैसा काम नहीं करना है। चलिए ठीक है, अब हम लोग सेंटेंस के बारे में देखते हैं, ठीक है।
A sentence is a set of words that are put together to mean something. हम लोग ऐसा बोलते थे ना, शब्दों के समूह को हम लोग क्या कहते हैं, सेंटेंस कहते हैं, ठीक है। यानी उसी को बोलते थे a sentence is set of words, ठीक है। यानी वर्डों से जो मिलकर बना होता है उसे हम लोग सेंटेंस कहते हैं, जिसका कुछ मीनिंग्स हो, ठीक है। ऐसा नहीं कि मीनिंगलेस नहीं होना चाहिए, मीनिंगफुल होना चाहिए, क्लियर है। तो वही सेंटेंस के रिक्वेसाइट्स और silent features of a good sentence देखना है। यानी जिस तरह से टेक्निकल कम्युनिकेशन का करेक्टरिस्टिक देखे थे, फीचर्स देखे थे, उसी तरह से यहाँ भी सेंटेंस का फीचर्स देखना है। तो वहाँ पे आपको क्या बताया गया था वर्बिटी के बारे में। वर्बिटी क्या था, शॉर्ट सेंटेंसेस, मतलब जो लंबा चौड़ा लिखा हुआ है उसको शॉर्ट में करके उसके इंफॉर्मेशन को देना है, ठीक है। मतलब उसके कंसाइज करके देना है। जैसे एग्जांपल दे रहे थे कि जैसे आप बुक नहीं पढ़ते लेकिन नोट्स को पढ़ते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि नोट्स में आपको एक मैनर तरीके में, एक कंसाइज मैनर में लिखा हुआ रहता है, शॉर्ट करके लिखा होता है, जिसको आपको पढ़ने में, याद करने में आसानी होती है, कम टाइम में ज़्यादा चीज़ पढ़ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आते हैं क्लियरिटी में। क्लियरिटी क्या है? It should be clear without any confusion. किसी कंफ्यूजन के बिना आप क्लियर रहें, उसे हम लोग क्लियरिटी बोलते हैं। जैसे मान लीजिए कि आप पढ़ते होंगे होमोफोन्स। होमोफोन्स में क्या होता था बाबू, एक सेकेंड वेट कीजिएगा। होमोफोन्स क्या होता था? जिसका उच्चारण एक जैसा होता था, यानी हम बोलते थे जिसका pronounced same as another word but that has different spelling and meaning, ठीक है। तो उसे हम लोग होमोफोन्स बोलते थे, यानी समझ में आया, जिसका मतलब उच्चारण एक जैसा हो लेकिन उसका मीनिंग अलग हो, ठीक है, उसे ही हम लोग होमोफोन्स कहते थे। Pronounce the same as another word but that has different spelling और मीनिंग is called homophones, ठीक है। तो उसे मतलब उसमें क्या होता था कि जैसे आप बोलना चाह रहे हैं मान लीजिए साइट, अब साइट ये क्या है, ये वाला साइट है या ये वाला साइट है, ठीक है। तो इस प्रकार से कोई भी कंफ्यूजन न रहे, ठीक है, क्लियरिटी हो गया। आते हैं दूसरे वाले, आते हैं सिंप्लिसिटी। उसका सिंपल लैंग्वेज होना चाहिए, जिसे मतलब साइनोनिम्स नहीं होना चाहिए, ठीक है। साइनोनिम्स होता है ना, जैसे मान लीजिए क्या बोलते हैं आप, आ, आ, इसको ले लेते, कुछ भी ले लेते, इन लॉ, क्या बोलते हैं उसको, हम्म, अरे जो भी आ, जैसे अभी नॉर इसको ले ले रहे थे ना गैदरिंग, ठीक है, गैदरिंग मीन्स जमा करना, डिपॉजिट मीन्स जमा करना, फिर और होता है एकुमुलेट मीन्स जमा करना। तो मतलब ऐसा वर्ड ले जो सबको पता हो, ठीक है, नॉर्मली सबको पता है, तो क्या है, सिंप्लिसिटी था। यूटिलिटी स्पेसिफिक पर्पस से यूज हो, रिपीटेशन नहीं होना चाहिए, बार बार एक ही वर्ड को रिपीट नहीं होना चाहिए उस सेंटेंस में, ठीक है। चूज अप्रोप्रिएट वर्ड, सही ढंग का मीनिंग चूज करना है आपको, ठीक है। आइए पैराग्राफ्स में आते हैं। तो पैराग्राफ क्या है, सेंटेंस पहले क्या था कि set of word is called sentence, उसी तरह से सेंटेंस जो होता है सेट ऑफ सेंटेंस होता है। सेट ऑफ सेंटेंस यानी group of a sentence is called a paragraph, ठीक है। तो ये paragraph can defined as a group of sentence और a single sentence that express a single idea supported by evidence in the form of examples thus forming a unit, ठीक है। किसी भी चीज को एक्सप्रेस करने में, किसी आइडिया इंफॉर्मेशन को एक्सप्रेस करवाने के लिए बहुत सारे सेंटेंस को ऐड करते हैं, उसे हम लोग क्या कहते हैं, पैराग्राफ कहते हैं, ठीक है। उसका भी साइलेंट फीचर्स उसी तरह से जैसे आप लोग अभी सेंटेंस का देखे थे, उसी तरह से पैराग्राफ का भी है कि इसमें it should brief and provide information in a concise manner. मतलब पैराग्राफ भी होना चाहिए तो बहुत ज़्यादा लंबा चौड़ा नहीं होना चाहिए, एक कंसाइज मैनर में होना चाहिए ताकि सबको ईजिली पढ़ सके, सब इजीली उसको समझ सके। क्लियरिटी समझ गए थे कि क्लियरिटी क्या था, किसी भी प्रकार का वहाँ पे कंफ्यूजन ना होना चाहिए समझने में, सिंप्लिसिटी होना चाहिए, यूटिलिटी होना चाहिए, अवॉइड रिपीटेशन होना चाहिए। हम लोग एग्जाम में लिखते हैं तो एक ही चीज़ को दस पंद्रह बार लिख के पेज खाली भर देते हैं, ठीक है, तो आपका सही नहीं रहता है, मतलब सही पैराग्राफ आपका लिखा हुआ नहीं रहता है। आप एक ही चीज़ को पेज भरने के लिए दो चार बार लिख देते हैं, ऐड कर देते हैं, ठीक है, या दो चार बार नहीं करते हैं इस एक ही चीज़ को, तो उसी चीज़ को जो एक लाइन में लिख सकते थे हम पाँच छः लाइन में लिख देते हैं। कि जैसे मुझे, मुझे खाना पीना और सोना पसंद है तो हम इसको लिखते हैं मुझे खाना पसंद है, मुझे पीना पसंद है, मुझे सोना पसंद है, तीन वर्ड तीन सेंटेंस में लिख दिए, जिसको हम एक ही सेंटेंस में लिख सकते थे मुझे खाना पीना और सोना पसंद है, उसको हम तीन लाइन में लिख दिए। तो यही होता है एग्जाम में जनरली। तो उसको अवॉइड रेपिटेशन, रेपिटेशन नहीं करना, एक ही चीज़ को ज़्यादा लंबा चौड़ा नहीं करना, ब्रीफ नहीं करना, ज़्यादा उसका यूटिलिटी हो, सिंप्लिसिटी हो, ठीक है, इंफॉर्मेटिव भी होना चाहिए, सबसे बड़ी बात इंफॉर्मेटिव होना चाहिए। It should be you to give a specific information, use active voice होना चाहिए, ठीक है, अब और चूज अप्रोप्रिएट वर्ड, ठीक है, सबसे ज़्यादा मतलब है यहाँ पे कि अप्रोप्रिएट वर्ड होना चाहिए, ठीक है। आ, आगे आते हैं, basic three section of a paragraph. Section paragraph का जनरली तीन सेक्शन होता है, पहला बिगनिंग, तीसरा, दूसरा मिडल और तीसरा एंड। बिगनिंग में क्या करना है, इंट्रोड्यूस योर आइडिया। हम लोग सबसे पहले जैसे इसमें एग्जांपल ले सकते हैं लेटर का, ठीक है, लेटर लिखते हैं तो सबसे पहले आपको किस सब्जेक्ट की बात करते हैं वहाँ पे कि क्या आपका सब्जेक्ट है। मतलब एक लाइन में कोई पढ़ के अगर आपका एप्लीकेशन को समझना चाहे तो एक लाइन में क्या लिखते हैं कि हमको छुट्टी लेने के लिए आपको आवेदन दे रहा है, हमको स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड लेना है जिसके लिए आपको आवेदन दे रहा है। इस तरह से वहाँ सब्जेक्ट में लिखते हैं ना, तो एक ही तो वो हो गया आपका बिगिनिंग हो गया। मिडल में अपना एक्सप्लेन करते हैं आइडिया को कि आपको छुट्टी क्यों चाहिए, आपको स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड क्यों चाहिए, तो उसको एक्सप्लेन करते हैं। एंड में क्या करते हैं, make your point again transition to next paragraph. और ये अगले पैराग्राफ के लिए जैसे यहाँ पे लिखते हैं ना कि हमको इसलिए, हमको बहुत ज़रूरी काम है, अतः इसके लिए हमको छुट्टी चाहिए, तो फर्स्ट पैराग्राफ को आप सेकेंड पैराग्राफ में जो पॉइंट है उसको कंप्लीट करते हैं, तो होता है आपका एंड पॉइंट। तो सबसे अच्छा आप लेटर से समझ सकते हैं, आप basic three section of a paragraph, paragraph का तीन सेक्शन होता है, पहला बिगिनिंग, दूसरा मिडल और तीसरा एंड। बिगिनिंग में क्या करते हैं, इंट्रोड्यूस योर आइडिया, अपने आइडिया को इंट्रोड्यूस करवाते हैं। दूसरे, ए, परा, ए, दूसरे मिडल वाले पैराग्राफ में एक्सप्लेन योर आइडिया, अपने आइडिया को एक्सप्लेन करते हैं। या तीसरे में make your point again, transition to next paragraph. Transition means एक दूसरे को जोड़ना, ठीक है। ट्रांजिशन मीन्स क्या होता है, एक दूसरे को जोड़ना, यानी पहले जो मिडल पैराग्राफ में आप कारण लिखे थे उसके लिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है, मतलब, अ, लेटर की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे एक ट्रांजिशन हो रहा है कि जोड़ रहा है कि हमको, अ, तीन दिन शादी में जाना है, इसके लिए मुझे छुट्टी चाहिए, तो मुझे शादी में जाना है और छुट्टी चाहिए, ये दोनों को लिंक कर रहे हैं, ठीक है। तो ये काम किसमें होता है, एंड में होता है, यही पैराग्राफ वाला था, ठीक है। अब आते हैं, देखते हैं principal requirements of a paragraph of developments, ठीक है। उस पैराग्राफ को डेवलप करने के लिए हमको क्या-क्या ध्यान में रखना चाहिए। जो पैराग्राफ्स हम लिख स-, लिख रहे थे उस पैराग्राफ को और बढ़िया बनाने के लिए हमको किस प्रिंसिपल का यूज करना है, ठीक है। तो पहला है टॉपिक सेंटेंस। टॉपिक सेंटेंस क्या होता था, topic sentence is a sentence that express the main idea of a paragraph. This is also known as key sentence और थीम सेंटेंस। यानी कि आप इसको, अ, सॉफ्ट स्किल में पढ़े होंगे, जिसमें बताया जाता था कि अगर आपको कोई चीज़ बताना हो तो पहले आपको एक मेन पॉइंट में ऊपर लिख देना है। जैसे, अ, आसाम में मान लीजिए बाढ़ आया, ठीक है, या भूकंप आया, अर्थक्वेक आया, तो उसमें जो अर्थक्वेक आया तो हम पहले ऊपर एक हेडिंग बना देंगे कि आसाम में एक अर्थक्वेक आया है, ठीक है, भारी चपेटों में है आसाम, अर्थक्वेक से परेशान है आसाम। इस तरह से हम लोग एक थीम्स बना देंगे, की सेंटेंस बना देंगे, जैसे हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, टॉपिक सेंटेंस कर रहे हैं, ठीक है। कोहेरेंस, कोहेरेंस क्या है, coherence refers to the clear and logical thinking of ideas in a paragraph in such a way that thought expressed in sentence easily lead to the thought in next sentence and so on. The word coherence literacy means consistency. Four device you to, uh, uh, build up this coherence. मतलब कि इसमें हम लोग क्या करते हैं, एक कंसिस्टेंसी बनाते हैं। कंसिस्टेंसी कैसे बनाते हैं कि मान लीजिए कि हम कुछ लिखना चाह रहे थे, जैसे कि आसाम में भूकंप आया, फिर लिख देंगे कि असम में, मतलब ऐसे असम में भूकंप आया, असम में भूकंप होने से असम के लोगों के, ऐसे कितना मतलब रिपीटेशन बार बार असम का हो रहा है ना, ठीक है। तो उसके जगह हम लोग क्या यूज कर लेंगे, उसका प्रोनाउंस का यूज कर लेंगे। प्रोनाउंस क्या होता था कि नाउन के बदले जो रखा जाता, सब्स्टिट्यूट किया जाता, तो यानी कि जो बार बार रिपीटेशन हो रहा है आपके पैराग्राफ में, उसके जगह हम लोग क्या करेंगे, प्रोनाउंस का यूज करेंगे, ठीक है। तो that is first point, it is used as a substitute for a noun, clear है। And this always serves as a reminder of the noun in the earlier sentence that it mean, maintains the continuity of thought. जो आपके पास थॉट है उसको कंटिन्यू करने के लिए आगे फिर repetition, the repetition of the keyword or phrases in the paragraph serves not only to make the paragraph coherent but also to emphasize the author's point of view. आप जो पॉइंट को रिपीट कर रहे हैं, जो आपका जो कीवर्ड है, यानी जो आपका पॉइंट है, यानी यहाँ पे मेन टारगेट कौन है, आसाम है, तो वहाँ पे आसाम को आप बार बार रिपीटेशन कर रहे हैं, उसके बदले आप वहाँ पे मतलब ये पैराग्राफ को सुटेबल नहीं है, तो वहाँ पे आप न्यू चीज़ भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे साइनोनिम्स, किसी चीज़ का साइनोनिम्स यूज कर लेना। जैसे साइनोनिम्स कैसे, मान लीजिए कुछ यूज कर रहे हैं, जैसे हम यहाँ पे बोल रहे हैं कि किसको ये, ये दूसरा कोई भी वर्ड ले लीजिए साइनोनिम्स का, यहाँ पे ले लेते हैं, मान लीजिए कि किसका ले लेते हैं, वाटर का ले लेते हैं, ठीक है। तो वाटर है, इसको हम हाइड्रो भी बोल सकते हैं ना, ठीक है, इसको हम हाइड्रो, हाइड्रो से इंडिकेट कर रहे हैं। तो किसी चीज़ का साइनोनिम्स का यूज कर लेना। कनेक्टिविटी, कनेक्टिव, सॉरी, कनेक्टिव्स क्या है, these are word और phrases which usually occur at the beginning of a sentence to show the relationship between new sentence and the preceding sentence. Example connective word and और फर्दर ईटीसी। आप वहाँ पे दो ब-, दो सेंटेंस को कनेक्ट करने के लिए वहाँ पे आप कंजक्शन का भी यूज कर सकते हैं, जिसे यहाँ पे हम लोग कनेक्टिव्स बोल र-, बोल रहे हैं, ठीक है। जैसे हम वर्ड लगाते और लगाते ऑफ लगाते, ये सब यूज करके आपको एक, अ, क्लियर यानी इफेक्टिव पैराग्राफ्स को डेवलप करना है, ठीक है। जिसमें था क्या क्या पॉइंट था, पहला था आपका, एक सेकेंड, पहला था आपका टॉपिक सेंटेंस, जिसमें पहले सबसे पहले थीम्स लिखना, फिर एक दूसरा कोहेरेंस था जिसमें हम लोग उसके अं-, अंत-, अंदर प्रोनाउंस था, रिपीटेशन था, और तीसरा क्या था, साइनोनिम्स था, और उसके बाद कनेक्टिव्स था, ठीक है। तो आज की टॉपिक इतना ही तक रहने देते हैं, बाकी हम लोग देखते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है।